chanakya niti चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे, जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बैठा दिया था। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियाँ जो जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपको कोई मंत्र नहीं आता और आप फिर भी किसी स्त्री पर अपना जादू करना चाहते हैं, आप उसे अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं, आप उसे अपने प्यार में पागल करना चाहते हैं, आपने प्यार का भूत उसके सर पर सवार करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। क्योंकि दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बिना मंत्र का एक ऐसा उपाय बताएंगे, एक ऐसा टोटका बताएंगे जिसे करने के बाद आप किसी भी स्त्री को अपने प्यार में पागल कर सकते हैं, उसे दीवाना बना सकते हैं। मगर दोस्तों, इससे पहले अगर आ, आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आप ऐसे ही ज्ञान से भरपूर वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों, अगर आप भगवान श्री कृष्ण के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण राधे राधे अवश्य लिख दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आचार्य चाणक्य जी ने भी अपनी chanakya niti में इस बात का जिक्र किया है कि जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि बिना मंत्र के किसी भी स्त्री को अपने प्यार में पागल और दीवाना कैसे करें। दोस्तों, सबसे पहले आपको किसी भी स्त्री के पैर के नीचे की मिट्टी उठानी है और उसे मिट्टी को आप जब उठाएं तो स्त्री का नाम अपने मन में तीन बार बोल लीजिए और फिर आप इस मिट्टी को अपने घर ले आइए और उस मिट्टी को बखेर दीजिए। और आप ध्यान रखें, आप किसी भी बर्तन में, किसी भी चीज़ में अपना थोड़ा सा पेशाब कर लें और अपने पेशाब को उस मिट्टी के ऊपर, ज़मीन के ऊपर थोड़ा थोड़ा छिड़काव कर दें जहाँ पर आपने वो मिट्टी गिराई है। ऐसा करते वक्त आपको अपनी प्रेमिका का नाम अपने मन में लेना है। उसके बाद आप देखेंगे कि जिसके लिए आपने ये उपाय किया है वह उपाय सफलतापूर्वक काम कर रहा है और वह स्त्री आपके पीछे पागल हो रही है, दीवानी हो रही है। बस आपको ये ध्यान रखना होगा कि ये उपाय तभी काम करता है जब आप किसी भी स्त्री को सच्चे दिल से चाहो और सच्ची नीयत के लिए चाहो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।